नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम बात करेंगे तुलसी के बारे में। तुलसी को दोस्तों होम्योपैथिक में Ocimum sanctum बोलते हैं। दोस्तों तुलसी को हर्ब क्वीन बोला जाता है, यानी कि औषधियों की रानी बोला जाता है। आप सभी जानते हैं तुलसी का आपने हर जगह पे नाम सुना होगा, बुज़ुर्ग लोग तुलसी के बेनिफिट के बारे में हमको बताते रहते हैं, लेकिन अब भी हम लोग उसको इस तरह से या इतनी इंपॉर्टेंस दे के उसका यूज़ नहीं करते हैं। दोस्तों तुलसी हमारे शरीर के इतने मेजर अंगों पे काम करती है, इवन आप समझे हम इसको कैंसर तक के केसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि तुलसी आपके शरीर के किन किन महत्वपूर्ण अंगों पे काम करती है। तो वैसे बहुत बड़ा टॉपिक है, इस पे बहुत सारी डिटेल में बात की जा सकती है, लेकिन आज मैं आपको मुख्य मुख्य पॉइंट बताऊंगी कि तुलसी का प्रयोग आप किस किन सिचुएशन में कर सकते हैं, इसको कैसे लेना है, और अगर आप होम्योपैथिक में तुलसी को प्रयोग करना चाहते हैं तो आपको किस तरह से लेना है, उसकी कितने रिपीटेशन करनी है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको पूरा अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों तुलसी यानी कि Ocimum sanctum शरीर के बहुत से मुख्य अंगों पे काम करती है और इस और इतने प्राचीन समय से इसका प्रयोग किया जा रहा है कि इवन भारत में तो इसको एक ईश्वर का रूप भी माना जाता है और उसको पूजा जाता है, because उसके इतने सारे बेनिफिट्स हैं कि वो आपको शरीर में एक तरह से अमृत की तरह काम करता है। आज हम बात करेंगे इसके कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में कि अगर आपको ये परेशानी है तो अगर आप तुलसी का प्रयोग करते हैं तो इसको आप कैसे जड़ से ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों स्किन इन्फेक्शन के बारे में। अगर आपको किसी भी तरह का स्किन इन्फेक्शन रहता है और आपको बार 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 स्किन में इश्यूज़, रैशेज़ या फिर आपको बहुत जल्दी एक्जिमा, फंगल इन्फेक्शन, ये सारी चीज़ें होती हैं तो आप इस तुलसी का प्रयोग कर सकते हैं। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। दोस्तों तुलसी में एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी होती है कि वो आप में बैक्टीरियाज को किल करने की प्रॉपर्टी मिलती है। तो शरीर में अगर कोई भी इन्फेक्शियस सिचुएशन चल रही है, कुछ रोग है जो स्किन रिलेटेड है, तो उस पर तुलसी का प्रयोग बहुत ही लाभप्रद होता है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, अगर आपको हार्ट रिलेटेड कोई इश्यूज़ हैं दोस्तों, ये हार्ट के ऊपर भी बहुत अच्छा काम करती है। इवन आपको हार्ट के प्रिवेंट हार्ट को प्रिवेंट करने में भी बहुत लाभप्रद है, आपके आपको हार्ट अटैक से भी बचाती है। तो हार्ट रिलेटेड अगर कोई संबंधित आपको कोई परेशानी है तो आप इसको बिल्कुल प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, अगर आपको बहुत फ्रीक्वेंटली कफ, कोल्ड, खांसी होती रहती है, अगर जैसे बच्चे हैं घर में, उनमें जैसे मौसम चेंज हो रहा है, बच्चे तुरंत बीमार पड़ने लगते हैं, खांसी ज़ुकाम होने लगता है, ऐसी अगर परिस्थिति है आपको तो भी आप इस Ocimum sanctum यानी कि तुलसी का प्रयोग कर सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा काम करता है दोस्तों।
नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, अगर आपको डाइजेशन रिलेटेड इश्यूज बहुत रहते हैं दोस्तों, अगर आपको पेट भरा भरा सा लगता है, खट्टी डकार रखती है, बदहजमी होती है, सीने में जलन होता है, ये सारी अगर इश्यूज रहते हैं तो भी आप Ocimum sanctum का यूज़ करें, यानी कि तुलसी का प्रयोग करें, ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। गैस्ट्रिक यानी कि पेट से रिलेटेड किसी भी इश्यूजेस में Ocimum sanctum यानी कि तुलसी बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। नेक्स्ट दोस्तों, अगर आपको कोई मानसिक बीमारी है, अगर आप बहुत तनाव में रहते हैं, बहुत ज़्यादा चिंता लेते हैं, उस परिस्थिति में भी दोस्तों Ocimum sanctum का बहुत ही अच्छा यूज़ है। ये दोस्तों मानसिक तनाव को कम करने, एक एंटी स्ट्रेस हार्मोन को रिलीज़ करती है आपकी बॉडी में, जिससे आपका दिमाग शांत और तनाव मुक्त रहता है। तो भी अगर अगर आप स्ट्रेसफुल रहते हैं, आपकी दिनचर्या ऐसी है, आपका लाइफस्टाइल अगर ऐसा है, तो भी आप Ocimum sanctum का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों इर्रेगुलर पीरियड्स में। अगर जिन महिलाओं में या बच्चियों में पीरियड्स इर्रेगुलरिटी बहुत ज़्यादा रहती है, पीरियड्स इर्रेगुलरिटी आप किसको मानेंगे? अगर आपका जो पीरियड है वो 21 दिन से 35 दिन के बीच में आ रहा है, दैट इज़ कम्प्लीटली ओके, उसमें कोई भी इर्रेगुलरिटी नहीं है। लेकिन अगर आपका 21 दिन से पहले या फिर 35 दिन के बाद अगर आपको पीरियड आ रहा है तो आपके ये इस पीरियड को इर्रेगुलर पीरियड माना जाएगा। तो अगर आपको इर्रेगुलर पीरियड होने के इश्यूज़ बहुत लंबे समय से चले आ रहे हैं, बच्चियां हैं, तो भी आप इसका प्रयोग करें और ये बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होती है। दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये कैंसर तक में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसमें ऐसी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कैंसर सेल्स जो ग्रो हो रही है आपके शरीर में उसको ख़त्म करने में भी लाभप्रद है। तो और ऐसा देखा गया है, ऐसे रिसर्चर्स में देखे गए हैं कि जो लोग रेगुलरली तुलसी की पत्तियों का प्रयोग करते हैं अपनी दिनचर्या में, उनमें कैंसर होने के चांसेस अन्य लोगों की अपेक्षा कम पाए गए हैं। तो आप विदाउट इवन कोई थॉट कि आपको ये तो आप सप्लीमेंट जैसा भी ले रहे हैं, तो अगर आपको लगता है कि आपकी ये फैमिली हिस्ट्री अगर रही है कैंसर की, तो आप डेफिनेटली तुलसी की पत्ती या फिर Ocimum sanctum का प्रयोग कर लें, ये आपको बहुत ज़्यादा प्रिवेंट करके रखेगी कैंसर के सिचुएशन से। नेक्स्ट दोस्तों किडनी रिलेटेड इश्यूज़। अगर आपके गुर्दे में दोस्तों परेशानी रहती है, आपको पेशाब बार बार लगता है या रुक रुक के आता है और आपको एक अर्ज बनी रहती है, कभी-कभी यूरिन में आपको जलन भी लगती है, दर्द रहता है, या फिर अभी आपको स्टोन की भी परेशानी अगर रहती है तो भी आप Ocimum sanctum का प्रयोग कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा लाभप्रद है गुर्दे की पथरियों के लिए भी, तो उनमें भी आप इसका बिल्कुल प्रयोग करें और ये बहुत अच्छे लाभप्रद रिजल्ट देती है।
नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, अगर महिलाएं जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं और उनमें बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग टेंडेंसी रह रही है, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, जो नौ महीने का पहले का तीन महीना होता है उसे हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर बोलते हैं। अगर उन महिलाओं में वॉमिटिंग सेंसेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है तो उनमें भी प्रतिदिन अगर वो तुलसी का प्रयोग कर रहे हैं तो उनमें वॉमिटिंग सेंसेशन को काफ़ी हद तक कम करने में मदद मिलती है। तो अगर घर में कोई ऐसी महिला है जिनको ये परेशानी है तो आप उनको बेशक दे सकते हैं और उनको बहुत ज़्यादा लाभ भी मिलेगा। दोस्तों नेक्स्ट हम बात करेंगे इम्यूनिटी के लिए। आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इम्यूनिटी का अच्छा होना। तो अगर आपको फील होता है आपका या आपके घर के बच्चों का इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक है, वो जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं, तो भी ocimum sanctum यानी कि तुलसी बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। वो एक तरह से रक्षा कवच बनाती है आपके चारों तरफ, जिससे आपके शरीर में एक डिफेंस तैयार होता है, एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है कि वो अन्य जो बाहरी वातावरण में जो बैक्टीरिया है, वायरसेस हैं, उनसे लड़ सके और आपके शरीर की जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है उसको बढ़ा सके। तो अगर आप आप, आप में या बच्चों में इम्यून सिस्टम वीक है तो भी आप ocimum sanctum का यूज़ करें, ये आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देने वाली है। तो तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए तुलसी से जो बहुत ही कॉमन है। मुझे लगता है ऑलमोस्ट सबके घर में इसमें कि कुछ कुछ पेशेंट्स तो मिल ही जाते हैं। आप उसमें से अगर हैं तो आप ocimum sanctum यानी कि मदर टिंचर का प्रयोग करना शुरू कर दें। अब बात करते हैं इसका प्रयोग कैसे करना है। दोस्तों अगर आप होम्योपैथिक मेडिसिन लेना चाहते हैं तो ocimum sanctum q यानी कि मदर टिंचर फॉर्म में आप किसी भी होम्योपैथिक शॉप से ले आएँ, उसका पैक्ड बॉटल ही लाएँ। आप जो भी बॉटल लें पैक्ड लें, इसका विशेष ध्यान रखें। कोई भी ब्रांड ले सकते हैं, चाहे वो एस बी एल हो, शॉबे हो, बैक्सन हो, डब्ल्यू एस आई हो, रेकवेक हो, कोई भी हो, लेकिन आपको सील पैक्ड मेडिसिन लेनी है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। और उसको आप लाएं, उसमें से आप दस बूंद एक चौथाई कप पानी में डाल के सुबह दोपहर शाम लें। और ये आप बच्चों को, जो दस साल से कम उम्र के बच्चे हैं उनको आठ से दस, आठ, सात आठ बूंद दे सकते हैं। बड़े ले रहे हैं तो दस से पंद्रह तक भी इवन आप लें तो कोई दिक्कत नहीं है। और आप इसको आराम से लंबा यूज़ कर सकते हैं, ये एक तरह से सप्लीमेंट जैसा भी यूज़ होगा, तो आप इसका आराम से एक दो महीने तक प्रयोग करें, कोई दिक्कत नहीं है। अब अब बात कर लेते हैं कि अगर आप इसको होम्योपैथिक फॉर्म में नहीं ले रहे हैं, अगर पत्तियों के फॉर्म में ले रहे हैं तो कब लेना चाहिए। दोस्तों सुबह खाली पेट तुलसी के पाँच से छः पत्ते अच्छे से वॉश कर लें उसको, और उसके बाद उसको खाली पेट लेना ही सबसे अच्छा होता है, क्योंकि अगर आप इसको दिन के समय ले रहे हैं तो उसका अच्छा इतनी क्वालिटी नहीं मिलेगी। अगर आप पत्तियों को ले रहे हैं तो बासी मुंह खाली पेट ही लें तो ही इसके आपको बहुत ही अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। और इसको अभी आप लंबा ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ना उससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होना है और ना ही किसी बच्चों को या आ, किसी बुज़ुर्ग को देने में इससे कोई दिक्कत होनी। तो आराम से आप इसका प्रयोग करें। आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.